टीवीएस की सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक Apache 2V। अभी ये जो ब्लैक कलर आप देख पा रहे होगे ना, ये अभी हाल फ़िलहाल में ही लॉन्च हुआ था। उसके बाद कंपनी ने जस्ट एक और नया कलर वेरिएंट लॉन्च किया, जिसका नाम है भाई रेसिंग एडिशन। ये भी 2V है और ये भी 2V है। अब इन दोनों 2V variant में आपको क्या डिफरेंसेस मिलते हैं, आज की इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है। बस आप वीडियो को एंड तक देखना, इसका डिटेल कंपेरिजन मैं आपके लिए इस वीडियो में दे दूंगा। तो सबसे पहले प्राइसिंग शेयर कर लेता हूँ। One lakh twenty nine thousand ex showroom price है इस रेसिंग एडिशन वाले का, और one lakh twenty thousand ex showroom price है इस ब्लैक वाले एडिशन का। इसकी जो ऑन रोड प्राइस है वो आपको मिलेगी one lakh forty six thousand, इसकी on road price one lakh sixty thousand. अब इतना डिफरेंसेज आपको मिलने वाला है, तो चलिए इस डिफरेंस में आपको क्या कुछ मिलता है उसकी बात करते हैं। देखो अगर फ्रंट की साइड में देखोगे तो यहाँ पे आपको हाइड्रोजन वाले इंडिकेटर मिलेंगे, एलईडी हेडलाइट सेटअप मिलेगा, सेम आपको यहाँ भी मिलने वाला है। अगर फ्रंट पोर्शन की बात करें तो यहाँ पे आपको कोई भी चेंजेस नहीं मिलने वाले हैं। चेंजेस क्या है तो देखो, एक तो यहाँ पे स्मार्ट एक्स कनेक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, ये भाई कनेक्टेड फीचर के साथ में आता है, और यहाँ पे आपको स्मार्ट एक्स कनेक्ट की कोई भी बैजिंग मेंशन देखने को नहीं मिलती है। तो एक तो डिफरेंस आपको ये मिल जाता है। अगले डिफरेंसेस की बात करूँ तो यहाँ पे जो कलर फिनिश है वो आपको डिफरेंट टाइप के मिलेंगे। यहाँ पे रेसिंग एडिशन वाला आपको टेक्सचर देखने को मिलेगा, लेकिन अगर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आपको कोई भी ग्राफिक्स एड ऑन नहीं किए गए हैं। इसके अलावा जो व्हील्स हैं, व्हील्स में भी आपको चेंजेस नजर आएंगे। अगर रेस एडिशन की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है भाई रेड कलर के एलॉय व्हील्स, लेकिन यहाँ पे आपको मिलता है ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स, और दोनों टायर सेक्शन आपको सेम मिलेंगे, 90 बाई 90 सेक्शन के टायर हैं और 17 इंच के आपको दोनों में एलॉय व्हील्स देखने को मिलते हैं। तो फ्रंट की साइड में आपको इतने सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे। अब साइड लुक की बात करते हैं तो देखो अगर साइड लुक में आप देखते हो तो इसके फ्यूल टैंक पे आपको रेसिंग एडिशन वाले स्टिकर्स देखने को मिल जाएंगे, जो कि कुछ ऐसे होने वाले हैं। यहाँ पे देखो आपको रेड कार्बन टच, उसके बाद ब्लैक, सिल्वर, ये सारे जो है यहाँ पे ग्राफिक्स एड ऑन किए गए हैं। इसका जो घोड़ा है भाई, जो इसका रेसिंग एडिशन माना जाता है, यहाँ पे देखिए तो ये आपको सिल्वर कलर फिनिश के साथ मिलेगा, जबकि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको ब्लैक कलर फिनिश के साथ मिलेगा, और इस ब्लैक कलर में आपको कोई भी ग्राफिक्स एड ऑन नहीं किए गए हैं। एक चीज आपको सेम मिलता है, वो क्या है, यहाँ पे देखो ये कार्बन टेक्सचर आता है, आर टी एफ आई लिखा हुआ है, और सेम चीजें आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेगी, ये देखो, है ना। तो ये चीजें जो है सेम इसमें मिलती है। उसके अलावा जो इसका इंजन काउल है, इंजन काउल अगर आप देखते हो तो है तो सेम क्वालिटी की, लेकिन यहाँ पे मैट फिनिश मिलता है। यहाँ पे आपको मिलता है टीवीएस रेसिंग का स्टिकर्स, जबकि अगर आप ग्लोसी ब्लैक वाले में देखते हैं तो यहाँ पे आपको मिलता है हाइपर एज का स्टिकर्स, और ये ग्लोसी ब्लैक फिनिश के साथ आपको मिलेगा। अगले चेंजेस की बात करते हैं इसका पैनल। तो देखो जो इसका पैनल है ये कुछ ऐसे आपको मिलने वाला है, जिसमें कार्बन यहाँ पे टेक्सचर मिलेगा, उसके बाद मैट ब्लैक का पार्ट मिलेगा। वहीं पे ग्लोसी ब्लैक वाले में देखते हैं तो यहाँ भी आपको सेम चीज़ें मिल रही हैं, कार्बन, उसके बाद मैट ब्लैक का पार्ट आपको देखने को मिलेगा। सीट की बात करते हैं तो देखो दोनों बाइकों के सीट में आपको कोई भी डिफरेंसेस देखने को नहीं मिलेंगे।
790 mm की सीट हाइट है और यहाँ पे सीट देखोगे अगर आप तो सीट बिल्कुल सेम है दोनों की। ये देखो तो सीट में आपको कोई भी चेंजेस नहीं मिलेगा। उसके अलावा फ्यूल टैंक के टॉप डिजाइन की बात करते हैं तो फ्यूल टैंक का टॉप डिजाइन यहाँ पे देखोगे आप तो रेसिंग एडिशन लिखा हुआ है और यहाँ पे आपको ई ट्वेंटी सपोर्ट करता है। इसके अलावा ये मैट ब्लैक का पूरा पार्ट है। इसका जो टैंक श्राउड है वो काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी आपको मिलने वाला है। अगर चलते हैं फ्यूल टैंक यहाँ पे टू बी के ब्लैक वाले वेरिएंट में, तो ये पूरा आपको ग्लॉसी ब्लैक के साथ मिलेगा, कुछ ऐसा आपको मिलेगा। यहाँ पे आपको कोई भी स्टिकर्स वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे और इसका भी टैंक श्राउड पहले जैसा ही है, अच्छा दिखता है, लेकिन यहाँ पे आपको कोई भी स्टिकर्स मेंशन देखने को नहीं मिलते हैं। ठीक है, आप आगे चलते हैं तो देखो इंजन की बात करते हैं तो देखो दोनों बाइकों में आपको सेम इंजन मिलने वाला है, यहाँ कोई भी डिफरेंसेस आपको नहीं है। एक सौ उनसठ दशमलव सात सी सी का एयर कूल्ड इंजन है, ये वाले का भी और ये वाले का भी। सिर्फ ग्राफिक्स एड ऑन में चेंजेस किए गए हैं। इंजन में कोई भी चेंजेस न होने के कारण दोनों की इंजन परफॉर्मेंस आपको सेम मिलती है। सोलह दशमलव जीरो चार पी एस की पावर मिलती है, तेरह दशमलव पचासी एन एम का टॉर्क मिलता है और दोनों बाइकों में आपको five speed manual transmission gear box देखने को मिल जाते हैं। अगले चेंजेस की बात करूं तो देखो ये वाला जो पैनल है पूरा, ये आपको ग्लोसी ब्लैक कलर के साथ मिलेगा, R T R one sixty लिखा हुआ है। और ये वाला जो पैनल है आपका, ये पूरा मैट फिनिश के साथ मिलेगा, यहाँ भी R T R one sixty लिखा हुआ है। सस्पेंशन आपको दोनों में सेम मिलेंगे। मोनोट्यूब यहाँ पे सस्पेंशन का इस्तेमाल किया गया है, गैस फील्ड वाले सस्पेंशन है जो कि दोनों साइड में आपको मिलते हैं। ये देखो यहाँ भी मिलेंगे, यहाँ भी मिलेंगे, सेम चीजें आपको यहाँ पे मिल रही है। ये देखो अगले चेंजेस की बात करूं तो इसके टायर साइज में डिफरेंसेस आपको मिल जाएगा। ये जो टायर आपको मिलता है ये मिलता है भाई one ten by eighty section के और 17 इंच के आपको व्हील्स देखने को मिलेंगे। और पीछे की साइड में यहाँ पे आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलता है 130 एम एम का। लेकिन अगर रेस एडिशन की तरफ चलते हैं तो देखो यहाँ पे जो आपको टायर मिल रहा है ये मिल रहा है भाई one twenty by seventy section के और 17 इंच के आपको व्हील्स देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे रेड कलर का व्हील्स आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको अगर आप देख पा रहे होगे तो यहाँ पे आपको डिस्क ब्रेक मिलती है। ये देखो डिस्क ब्रेक मिलती है, 220 एम एम की डिस्क ब्रेक आपको मिलती है, लेकिन एबीएस आपको सिंगल ही देखने को मिलेगा। अब अगर रियर लुक की बात करें तो देखो जो रियर लुक है वो कुछ ऐसा विजिबल होने वाला है। ये देखो इसकी टेल लाइट बिल्कुल ऐसी है जो ग्लोसी ब्लैक कलर वाले का है। और इसकी जो टेल लाइट है ये देखो ये भी आपको सेम कलर फिनिश के साथ, सेम डिजाइनिंग के साथ आपको मिल रही है। हालोजन वाले इंडिकेटर हैं। इसका जो टेक्सचर है कार्बन फिनिश के साथ में है, दोनों साइड में आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिलेगा और यहाँ पे लाइट आपको देखने को मिल जाती है। रियर फेंडर काफी ज़्यादा स्पोर्टी रखा गया है। अगर यहाँ पे देखोगे तो इसका भी जो टेक्सचर है ये कुछ ऐसा है, कार्बन फिनिशिंग के साथ में है, लाइट मिलती है, इंडिकेटर मिलते हैं, दोनों साइड रिफ्लेक्टर मिलता है। ये भी काफी ज़्यादा स्पोर्टी रखा गया है। दोनों में आपको साड़ी गार्ड देखने को मिलेगा और बड़ा साइज का आपको साड़ी गार्ड देखने को मिलेगा यहाँ भी और यहाँ भी। अब चलिए अगले चेंजेस की बात करते हैं तो इसका दो जो है इंस्ट्रूमेंट कंसोल, यहाँ पे चेंजेस आपको मिलेंगे।
यहाँ पे आपको मिलता है व्हाइट कलर डिस्प्ले वाला इंस्ट्रूमेंट कंसोल, जिसमें आपको कनेक्टेड फीचर्स मिलते हैं, जिसमें आपको turn by turn navigation, call, SMS alert जैसी सुविधा मिल जाती है। और 9.9 सेकंड में जीरो से 60 की स्पीड आप बड़ी आसानी से पकड़ लोगे, ठीक है। यहाँ पे टाइमिंग मिलेगा और यहाँ पे आपको मोड मिलते हैं तीन। यहाँ पे अर्बन मिलेगा, स्पोर्ट मिलेगा और आपको रेन मोड मिलता है। तो तीन मोड आपको मिल जाते हैं। गियर इंडिकेशन पोजीशन शो करेगा। तो ये फीचर्स आपको इस रेस एडिशन वाले में मिल रहा है। जबकि अगर देखते हैं इसका ब्लैक वाला एडिशन, तो ये देखो जो ब्लैक वाला एडिशन है, यहाँ पे आपको मिलता है एम्बर एलसीडी डिस्प्ले, यानी पीले कलर के साथ में, येलो कलर के साथ में। यहाँ पे आपको कोई भी कनेक्टेड फीचर्स नहीं मिलते हैं भाई। बाकी चीज़ें जो है वहाँ से थोड़ा बहुत कम फीचर्स इस बाइक में आपको प्रोवाइड होने वाला है और सारी चीज़ें वही सेम रहने वाली है, बस कनेक्टिविटी वाले फीचर्स आपको यहाँ पे नहीं मिलते हैं। तो इतने प्राइजिंग में आपको इतने सारे डिफरेंसेज मिल रहे हैं इन दोनों बाइक में। अब साउंड की बात कर लेते हैं। देखो हाँ, साउंड मैं आपको सुना देता हूँ दोनों की। अब जो ग्लोसी ब्लैक वाले का साउंड है वो कुछ ऐसा आपको मिलेगा, ये देखो। अब रेस एडिशन वाले का साउंड सुनते हैं कि ये कैसा मिल रहा है आपको, तो ये देखो। तो रेस एडिशन वाले का साउंड आपको कुछ ऐसा मिलेगा। तो साउंड वाइज यहाँ पे मुझे थोड़ा सा 19-20 का फ़र्क नज़र आया है। आपको अगर आया हो यार तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हो। साउंड में मुझे थोड़ा सा डिफरेंस लगा है, जो ये ब्लैक वाला एडिशन है और ये जो आपका रेस एडिशन वाला है। बाकी आप अगर इन दोनों बाइकों में से परचेज करना हो तो कौन सी बाइक परचेज करोगे वो आपकी अपनी राय है। बाकी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मुझे जान के अच्छा लगेगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर कमेंट करना। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाले हर वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thanks for watching.